Hello friends, welcome to Ekjut online classes. दोस्तों, electrician थ्योरी का part-2 है, जिसमें आज हम लोग देखेंगे टॉप 20 एमसीक्यू, जो कि आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को स्टडी रिलेटेड ग्रुप में ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को और क्या कहते हैं? First option integrated components, second option active components, third option दोनों और फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक्टिव कंपोनेंट्स। फिर अगला क्वेश्चन, तारों को पकड़ने, मरोड़ने या इंसुलेशन उतारने के लिए कौन सा औजार इस्तेमाल किया जाता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है पेचकस, सेकंड ऑप्शन है हैक्सा, थर्ड ऑप्शन है कॉम्बिनेशन प्लास, फोर्थ ऑप्शन है टेस्टर। तो बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या हो जाएगा? कॉम्बिनेशन प्लायर। फिर अगला क्वेश्चन, लोड पर किसी लाइन में चलने वाले करंट को क्या कहते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है फेज करंट, सेकंड ऑप्शन है फुल पावर, थर्ड ऑप्शन है लाइन करंट, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लाइन करंट। फिर अगला क्वेश्चन, किसके फिलामेंट भी बनाए जाते हैं? First option Kanthal, second option silver, third option manganese, fourth option carbon. तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कार्बन। फिर अगला क्वेश्चन, फेंसिंग की ऊंचाई जमीन से कितने मीटर पर होनी चाहिए? तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 1.5 मीटर। फिर अगला क्वेश्चन, बिजली पर लगी आग पर निम्नलिखित में से क्या इस्तेमाल करना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन फार्म युक्त यंत्र, सेकंड ऑप्शन पानी, थर्ड ऑप्शन तेल, फोर्थ ऑप्शन कार्बन डाइऑक्साइड युक्त यंत्र। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड युक्त यंत्र। फिर अगला क्वेश्चन, दो या दो से अधिक फेजों की प्रणाली को क्या कहते हैं? First option star, Second option delta, third option तीन फ़ेज़, फोर्थ ऑप्शन पॉलीफेज। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? पॉलीफेज। फिर अगला क्वेश्चन, एसी को डीसी में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? First option negative, second option doping, third option control grid, fourth option rectification. तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? रेक्टिफिकेशन। फिर अगला क्वेश्चन, सेल रासायनिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलते हैं? फर्स्ट ऑप्शन ऊष्मीय ऊर्जा, सेकंड ऑप्शन तापीय ऊर्जा, थर्ड ऑप्शन विद्युतीय ऊर्जा, फोर्थ ऑप्शन उपरोक्त सभी। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? विद्युत ऊर्जा। फिर अगला क्वेश्चन, फॉरवर्ड बायसिंग में छह सिरे को बैटरी के किस टर्मिनल में जोड़ते हैं? First option positive, second option negative, third option दोनों, फोर्थ ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? नेगेटिव। अगला क्वेश्चन, डीसी सीरीज मोटर को चलाने के लिए किस स्टार्टर का प्रयोग करते हैं? फर्स्ट ऑप्शन दो पॉइंट स्टार्टर, सेकंड ऑप्शन चार पॉइंट स्टार्टर, थर्ड ऑप्शन तीन पॉइंट स्टार्टर और फोर्थ ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा? दो पॉइंट स्टार्टर। फिर अगला क्वेश्चन है, ट्रायक के कितने टर्मिनल होते हैं? First option two, second option four, third option three, fourth option six. तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? थ्री। फिर अगला क्वेश्चन, और सतहों को किन अंग्रेजी अक्षरों में लिखा जाता है? First option A B C D, second option E F G H, third option K L M N, fourth option P O R S. तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? के एल एम एन। फिर अगला क्वेश्चन, वोल्टेज को और क्या कहते हैं? First option I S I, second option M K S, third option O L C, fourth option E M F. तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ई एम एफ। फिर अगला क्वेश्चन, माइक्रो प्रोसेसर आठ हज़ार पचासी की मेमोरी क्षमता कितनी होती है? फर्स्ट ऑप्शन तीस कैलोरी, सेकंड ऑप्शन साठ कैलोरी, थर्ड ऑप्शन चौंसठ कैलोरी और फोर्थ ऑप्शन अस्सी जूल। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? चौंसठ कैलोरी।
अगला क्वेश्चन, एडमिटेंस को किससे प्रदर्शित किया जाता है? First option A, second option X, third option N और फोर्थ ऑप्शन वाई। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? वाई। अगला क्वेश्चन, स्विच निम्नलिखित में से कौन सी वायर पर लगाया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन फेज वायर में, सेकंड ऑप्शन न्यूट्रल वायर में, थर्ड ऑप्शन दोनों में से किसी में भी और फोर्थ ऑप्शन उपरोक्त सभी में। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? फेज वायर में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तांबा चालक की प्रतिरोधकता कितनी होती है? First option 1.72 micro ohm metre, second option 1.73 micro प्रति centimetre cube, third option 1.73 micro ohm प्रति मीटर क्यूब, 1.72 माइक्रो ओम प्रति सेंटीमीटर क्यूब। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? 1.72 माइक्रो ओम मीटर। फिर अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को क्या कहते हैं? फर्स्ट करंट, सेकंड वेग, थर्ड गति, फोर्थ इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? करंट। अगला क्वेश्चन, पदार्थ किससे बने होते हैं? फर्स्ट ऑप्शन स्टील लोहा, सेकंड ऑप्शन तांबा सोना, थर्ड ऑप्शन कपड़ा धागा, फोर्थ ऑप्शन अणु परमाणु। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? अणु परमाणु।